Hi friends, welcome to my new blog. आज मैं आपके लिए नई रेसिपी लेके आई हूँ अनारदाने की चटनी। ये Jammu में बहुत फेमस है। ये मैंने एक कटोरी अनारदाना ले लिया है और इसको धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है। गैस ऑन कर कर मैंने इसमें पैन रख दिया था। अब हम इसमें जो अनारदाना है थोड़ा इसको भून लेंगे, क्योंकि अगर इसको भून कर हम बनाएंगे तो अच्छी से चटनी में जो अनारदाने की चटनी में फ्लेवर आएगा वो ये देखिए, गैस की फ्लेम को हमने मीडियम ही रखना है। अनारदाना हमारा अच्छे से भुन चुका है। अभी हम गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे। अनारदाना जब ठंडा हो जाएगा तो हमने इसको कटोरी में डाल लेना है। कटोरी में डालकर इसको हमने साइड में रख देना है। अगर आप नए हैं मेरे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस रेसिपी को आप लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अनारदाने की चटनी बनाने के लिए ये अनारदाना ले लिया है और इसलिए ठंडा हो चुका है, इसको मैंने कटोरी में डाल लिया है और साथ में पुदीने के पत्तों को धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है। धनिया पत्ता है, प्याज एक का काट लिया है और हरी मिर्ची ले ली है। अभी हम एक जार लेंगे और उसमें सारी सामग्री को डाल देंगे, प्याज, धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता, अनारदाना। और ये अनारदाना हमने इसको रोस्ट कर कर इसलिए डाला है ये अच्छे से पिस जाएगा। और हरी मिर्ची डाल देंगे। हरी मिर्ची ज़्यादा तीखी नहीं थी, मिर्ची आप अपने हिसाब से डालिएगा। अभी हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे, मिर्ची डालेंगे, साथ में नमक डालेंगे, सेंधा नमक डालेंगे और इससे इससे अच्छा फ्लेवर आएगा। और ये देखिए थोड़ा सा पानी डालकर हमने चटनी को अच्छे से पीस लेना है। अनारदाने की चटनी बहुत ही टेस्टी होती है। आप इसको स्नैक्स के साथ, रोटी, परांठा और दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। और ये देखिए चटनी हमारी तैयार है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और झटपट से बन जाती है। Jammu की फेमस ये चटनी है। और ये देखिए इसको मैंने बाउल में निकाल लिया है, सर्व करने के लिए रेडी है। कैसी लगी आपको ये रेसिपी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस रेसिपी को आप लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.